Hello everyone, I am Akash Gaur. Welcome back to your Indian Medical Lecture. Guys, important topic hospital terminology. Hospital के अंदर हम लोग वर्क करते हैं, Hospital के अंदर जो वर्कर रहते हैं, इस, आ, जो स्टाफ रहते हैं, प्रोफेशनल स्टाफ रहते हैं, स्टाफ नर्स रहता है, Doctor रहता है, या फिर उसके अलावा बहुत सारी टीम्स रहती है जिनको इन शब्दों का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी चीज़ें लेकर आया हूँ गाइस मैं, छोटी छोटी चीज़ें Doctor बोल के चले जाते हैं, आपको समझ में तक नहीं आती है। वो चीज़ें आपको एक एक पॉइंट का मतलब, एक एक चीज़ों का मतलब मैं इंग्लिश क्लियर करूँगा, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मैं समझाऊंगा। सबसे पहले जो वर्ड आता है सबसे पहला जो वर्ड आता है वो होता है एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक का क्या मतलब होता है, सिंपली मतलब समझो, which medicine, जो मेडिसिन जो कि prescribe for the pain. Simply क्या बोल रहा है, which medicine those prescribe for the pain, जो दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की जाती है, किस चीज़ के लिए प्रिस्क्राइब की जाती है। वन मिनट बैक हुआ, जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, ये वाला एनाल्जेसिक मेडिसिन, जो मेडिसिन दर्द के लिए, जो पेन के लिए जो हम प्रिस्क्राइब करते हैं, दर्द के लिए प्रिस्क्राइब करते हैं, उनको एनाल्जेसिक मेडिसिन कहते हैं। ठीक है गाइस, तो वह दवाइयाँ जो कि दर्द के लिए, जो कि दर्द के लिए प्रिस्क्राइब की जाती है, यानी कि दर्द में दी जाने वाली दवाइयों को एनाल्जेसिक दवाइयाँ कहते हैं। आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखना। इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। अब जो नेक्स्ट जो वर्ड आता है टर्मिनोलॉजी में वो होता है अर्थराल्जिया। अर्थराल्जिया का क्या मीनिंग होता है जरा समझो। अर्थराल्जिया का क्या मीनिंग होता है, अर्थराल्जिया का सिंपली मतलब होता है कि पे, pain in joint is called arthralgia. जब भी कभी हर जोड़ों में दर्द हो, चाहे वो हाथों के जोड़ों में हो, कमर के जोड़ में हो, पैरों के जोड़ों में हो, घुटनों में दर्द हो, इन शब्दों का इस्तेमाल के लिए अर्थराल्जिया शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, मतलब अर्थराल्जिया का मतलब ही होता है कि उसको पेन हो रहा है, और कौन सा पेन, घुटनों का दर्द। ठीक है, जैसे कि मैं ये नहीं कह सकता अर्थराल्जिया इन हेड, मेरे को सर में दर्द हो रहा है, वो एक अलग चीज़ है, बट अगर जॉइंट की बात की जाएगी, यानी कि हड्डियों के दर्द की बात की जाएगी, उसको सिंपली हम लोग अर्थराल्जिया के नाम से जानते हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट वर्ड जो आता है वो होता है सिफिलाल्जिया। अब ये सिफिलाल्जिया वर्ड का मतलब क्या होता है समझो। सिफिलाल्जिया मतलब होता है terminology headache is called. Terminology headache का मतलब क्या होता है गाइस, सर दर्द। जब भी बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है, जब भी सर दर्द देखने को मिलेगा तो सर दर्द की समस्या को कहते हैं सिफिलाल्जिया। ठीक है, हेडेक तो आप कॉमन लैंग्वेज में बोलते हो, बट अगर आप मेडिकल प्रोफेशनल प्रोफेशनल हो तो आपको ये वर्ड आना चाहिए। ठीक है गाइस, तो ये चीज़ समझ में आई आपको कि सिफिलाल्जिया का क्या मतलब होता है। सिफिलाल्जिया का सिंपली मीनिंग होता है कि आपको हेडेक होना, सर में दर्द होना। ठीक है गाइस, इसका स्क्रीनशॉट लो लो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ता हूँ।
नेक्स्ट जो वर्ड आता है नेफ्राल्जिया। अब ये नेफ्राल्जिया का क्या मीनिंग होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेफ्राल्जिया, नेफ्राल्जिया भी बहुत जगह यूज किया जाता है। पेन इन किडनी, यदि आपको किडनी में दर्द देखने को मिले that is called nephralgia. उसे हम लोग क्या कहेंगे, नेफ्राल्जिया, यानी कि आपकी किडनी में दर्द को नेफ्राल्जिया के नाम से जाना जाता है। यदि आपकी किडनियों में पेन हो रहा है तो उस वर्ड को हम लोग किडनी का दर्द ना कहकर नेफ्रोलजिया कहेंगे। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना, नेफ्रोलजिया का मीनिंग यही होता है कि किडनी में दर्द होना। क्लियर है गाइज, स्क्रीनशॉट ले लो गाइज, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है जो कि आपको एक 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 करके समझना होगी। यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग इसका। आगे बढ़ता हूँ मैं यहाँ से। नेक्स्ट जो वर्ड आता है गाइज वो होता है न्यूरोलजिया। अब ये सॉरी न्यूरोलजिया, अब ये न्यूरोलजिया का क्या मतलब होता है जरा समझो। न्यूरोलजिया का क्या मीनिंग होता है, Pain in nerve is called neuralgia. यदि आपकी नर्व से रिलेटेड दर्द है, नर्व से रिलेटेड दर्द को न्यूरोलजिया कहा जाता है। हेडेक भी होता है, नर्व पेन की वजह से भी होता है, ठीक है। तो याद रखना न्यूरोलजिया का मतलब होता है यदि आपकी नर्व को नर्व से रिलेटेड दर्द है तो उसे न्यूरोलजिया कहते हैं। ये वर्ड भी बहुत बार कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है टर्मिनोलॉजी के हिसाब से। नेक्स्ट जो वर्ड आता है हमारा इंपॉर्टेंट वर्ड है माइलाल्जिया, ठीक है। अभी माइल्जिया माइल्जिया का क्या मतलब होता है, पेन इन मसल। यदि आपको मसल्स के अंदर दर्द देखने को मिला है तो उसको हमको क्या बोलेंगे, सिंपली माइलाल्जिया। माइलाल्जिया का मतलब होता है यदि आपको किसी भी प्रकार का मसल पेन हो, बैक पेन हो, यदि आपको मसल्स में अभी मसल्स में यदि आपको पेन उसमें दर्द हो रहा हो तो उस वर्ड को हम लोग किस नाम से जानते हैं, माइलाल्जिया के नाम से जानते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी इसका एक, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो गाइज, ठीक है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। अब आता है ओटाल्जिया। ये वर्ड भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, ई एन टी Doctor इस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। ओटाल्जिया का क्या मतलब होता है, पेन इन ईयर। यदि आपके कान के अंदर किसी प्रकार का दर्द है तो उस दर्द को ओटाल्जिया हम लोग कहते हैं। ओटाल्जिया मतलब कान के अंदर दर्द का होना, ठीक है। यदि कान में किसी भी प्रकार का दर्द है तो इसे ओटाल्जिया कहते हैं। ओटाल्जिया का मतलब यही होता है गाइस के कानों के अंदर दर्द का होना, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, इसको क्लीन कर देता हूं मैं पूरा ही, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो आप ओटाल्जिया का। नेक्स्ट जो वर्ड आता है हमारा वो होता है गैस्ट्रोलजिया। अब गैस्ट्रोलजिया का क्या मतलब होता है, गैस्ट्रो का मतलब समझ में आ रहा है कि पेट से संबंधित कोई बात की जा रही है। गैस्ट्रोलजिया का मतलब क्या होता है, पेन इन स्टमक। यदि पेट में, यदि स्टमक में आपको दर्द हो रहा है, स्टमक में दर्द को क्या कहते हैं, स्टमक में दर्द को कहा जाता है गैस्ट्रोलजिया। स्टमक में पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है तो that is called gastralgia. उसको ये नहीं बोलेंगे पेट में दर्द हो रहा है या पेट में दुख रहा है, तो वो जो टर्मिनोलॉजी जो वर्ड होता है वो होता है गैस्ट्रोलजिया, ठीक है। याद रखना इंपॉर्टेंट है गैस्ट्रोलजिया का मतलब। इसको क्लीन कर देता हूं मैं, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ गैस्ट्रोलजिया का। नेक्स्ट जो वर्ड आता है डिसमेनोरिया। फीमेल इस वर्ड को यूज करते हैं डिसमेनोरिया। डिसमेनोरिया का क्या मीनिंग हो रहा है? सिंपली डिसमेनोरिया का मतलब होता है during the during the menstruation female has pain in female has pain in lower abdomen which is called dysmenorrhoea. यदि मासिक धर्म के समय महिलाओं में मासिक धर्म के समय पेट के नीचे वाले हिस्से में होने वाले दर्द को क्या कहते हैं? डिसमेनोरिया। फीमेल को ड्यूरिंग the menstruation क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन के समय में फीमेल को लोअर एब्डोमिनल पेन रहता है, क्रम्प्स वगैरह करते हैं, तो उस वजह से जो पेन होता है उसे डिसमेनोरिया कहते हैं, ठीक है। इरिटेशन होता है, पेट इरिटेट होता है, ठीक है, उस वर्ड को डिसमेनोरिया के नाम से जाना जाता है। या गाइस टर्मिनोलॉजी है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है डिसमेनोरिया वर्ड। ये भी कभी कभी आपको कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जामों से रिलेटेड भी हो सकता है। डिसमेनोरिया मतलब pain during the menstruation, it is called dysmenorrhoea. Screenshot ले लो, वन मिनट। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा पायोडर्म। अब ये पायोडर्म वर्ड का क्या मतलब होता है, ये वर्ड भी समझो। पायोडर्म क्या होता है गाइस? पायोडर्म का मतलब होता है formation of pus in superficially of skin, यानी कि आपकी स्किन के ऊपर पस का जमना, पस का भरना कहलाता है पायोडर्म। ये वर्ड भी बहुत ज्यादा पूछते हैं अलग अलग जगह पे। पायोडर्म का मतलब ही होता है कि जो पस है, पस अगर यदि आपकी इसकी सुपरफिशियल स्किन, त्वचा के ऊपर पस बन रहा है, मवाद बन रहा है, तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहते हैं हम लोग पायोडर्म। पायो मतलब सुपरफिशियली ऊपर, त्वचा के ऊपर के हिस्से पे भरने लगना पस का। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ रही होगी गाइस। नेक्स्ट जो वर्ड आता है हमारा, नेक्स्ट जो हमारा वर्ड आता है ल्यूकोडर्म। अब ये ल्यूकोडर्म का क्या मतलब होता है? ल्यूकोडर्म का मतलब समझो। ल्यूकोडर्म का मतलब होता है, leucoderma is also called vitiligo. Vitiligo क्या होता है? जब त्वचा का इस तरह की बीमारी होती है, इस तरह का सफेद सफेद इसको बन जाता है, ठीक है, ये चेंज, ठीक है, ये सफेद सफेद बन जाता है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे डायग्राम में, इसको जूम करता हूं मैं, ये आप देख पा रहे होंगे इसको जगह जगह पे वाइट वाइट जो स्पॉट बने हुए हैं, ये जो स्पॉट बने हुए हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं? ल्यूकोडर्म। ल्यूकोडर्म मतलब होता है गाइज वाइट वाइट स्पॉट का बनना, ठीक है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना। ल्यूकोडर्मा का मतलब ये होता है कि वाइट वाइट स्पॉट का बनना, ठीक है। It is a pigment related disease. अब पिगमेंट का क्या मतलब हो रहा है ये चीज को समझना। पिगमेंट रिलेटेड डिसीज में बोल रहा हूँ क्योंकि हमें पता है हमारी त्वचा के ऊपर क्या होता है, मेलेनिन होता है, ठीक है गाइज। अगर ये मेलेनिन इफेक्टेड होगा, अगर मेलेनिन में मेलेनिन की वजह से कोई इशू होगा तो एक पिगमेंट रिलेटेड डिसीज है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना, पिगमेंट रिलेटेड डिसीज है। पिगमेंटेशन में अगर इशू आएगा तो वो कलर वाइट हो जाएगा, कलरलेस हो जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। जल्दी गाइज स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। नेक्स्ट ओवर आता है हमारा हिस्टेरोडाइनिया, हिस्टेरो हिस्टेरोडाइनिया, ठीक है। हिस्टेरोडाइनिया का मतलब क्या होता है, पेन इन यूट्रस। यदि यूटेरस के अंदर, महिलाओं के गर्भाशय के अंदर यदि दर्द है तो उसको क्या कहेंगे, हिस्टेरोडाइनिया, ठीक है, हिस्टेरोडाइनिया बोलते हैं। वन मिनट, ठीक है, यूट्रस में यदि पेन हो रहा है तो हिस्टेरोडाइनिया वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका भी, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइस। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा हिस्टेरो हिस्टेक्टोमी। हिस्टेक्टोमी हिस्टेक्टोमी मतलब क्या होता है, हिस्टेक्टोमी का सिंपली मतलब होता है it is a process in which removing uterus. इसमें क्या कर रहे हैं हम लोग, इसमें जो यूट्रस है फीमेल का उसको ही बाहर निकाल दे रहे हैं, और यूट्रस का बाहर निकालना, कट करके बाहर निकाल देना ही हिस्टेक्टोमी कहलाता है, ठीक है गाइस। स्क्रीनशॉट ले लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब मैं सर्जरी वगैरह की बात होगी यहाँ पे। नेक्स्ट जो वर्ड आता है नेफ्रेक्ट नेफ्रेक्टोमी। नेफ्रेक्टोमी मतलब क्या होता है, नेफ्रॉन से रिलेटेड, नेफ्रॉन यानी कि किडनी, यानी कि in the pro it is a procedure in which surgery of kidney, जिसमें क्या करते हैं हम लोग, किडनी की सर्जरी करते हैं। यदि किडनी की सर्जरी कर रहे हैं तो उसको हम लोग एक वर्ड में क्या बोलेंगे, नेफ्रेक्टोमी, ठीक है, नेफ्रेक्टोमी कहते हैं उसको। यानी कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुआ या ट्यूमर अगर हो गया तो उसको कट करके निकाल देंगे। यदि स्टोन वगैरह है, स्टोन मतलब किडनी के अंदर स्टोन बन जाती है, उसमें भी ये चीज़ की जाती है, ठीक है। और किडनी में यदि कैंसर हुआ है तब भी ये चीज़ें की जाती है। स्क्रीनशॉट ले लो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, नेफ्रेक्टोमी, ठीक है, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो इसका। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा कोलिसिस्टो सिस्टोमी। कोलिसिस्टोमी क्या मतलब होता है, देखिए कोलिसिस्टोमी का सिंपली मीनिंग होता है it is a process in which surgery of gall bladder. यदि गॉल ब्लेडर जो होता है, गॉल ब्लेडर में कोई प्रॉब्लम है तो गॉल ब्लेडर को कट करके बाहर निकालते हैं, तो गॉल ब्लेडर की सर्जरी को क्या नाम से जाना गया है, कोलिसिस्टोमी, ठीक है। कोलिसिस्टोमी का मतलब ही होता है कि गॉल ब्लेडर की सर्जरी को करना। ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत बार पूछा जाता है, स्क्रीनशॉट ले लो।
आगे बट आगे बात करते हैं अर्थराइटिस। ये अर्थराइटिस क्या होता है सबको पता है। अर्थराइटिस का मीनिंग क्या होता है? Arthritis is a disease in which which is cause a joint joint related disease है, जॉइंट में पेन होता है, ठीक है। अर्थराइटिस एक बीमारी होती है जिसकी वजह से हड्डियों के जोड़ों में दर्द होने लगता है, हड्डियों के जोड़ों में दर्द होने लगता है, ऐसी बीमारी को अर्थराइटिस के नाम से जानते हैं, ठीक है गाइस। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। नेक्स्ट जो वर्ड आता है ब्रोंकाइटिस। ये ब्रोंकाइटिस क्या होता है देखो जरा। ब्रोंकाइटिस सबको पता है कि bronchitis mean inflammation of bronchiole. देखो गाइस ये ब्रोंकियोल क्या होती है जरा समझ लो। ब्रोंकियोल क्या होती है? ब्रोंकियोल सिंपली इसको जूम करते हैं, देखिए जरा, ये व्यक्ति है, इसके अंदर ब्रोंकियोल्स का मतलब समझो आप लोग। ब्रोंकियोल क्या होती है? वन मिनट वन मिनट, हाँ ये रही ब्रोंकियोल, ठीक है, ये रही आपकी ब्रोंकियोल। ब्रोंकियोल क्या होती है, जब यहाँ से मैं बताऊं, ये हमारा विंड पाइप है, विंड पाइप जैसे अंदर एंटर होता है, छोटी छोटी ब्रोंकियोल में छोटी छोटी यहाँ पे शाखाएं आपको दिखाई दे रही है, इन शाखाओं में वो विभाजित कर लेता है और ये शाखाएं जब ज़्यादा विभाजित हो जाती है तब अंदर चलकर बहुत सारी विभाजन, पर इनके अंदर इन्फ्लामेशन हो जाना। आप ये वॉल देख रहे हो ब्रोंकियोल के अंदर, ठीक है, ये ब्रोंकियोल कहाँ से आया है, ठीक है, ये ब्रोंकियोल कहाँ से आया है, ब्रोंकियोल यहाँ पे था, ठीक है, इसके अंदर कोई इन्फ्लामेशन हो गई, इन्फ्लामेशन की वजह से, अब इसको देखिए ये वाला डायग्राम, इसकी वजह से, इन्फ्लामेशन की वजह से आप लोग यहाँ पे देख रहे हो टिश्यू में यहाँ पे ये जो इन्फ्लामेशन दिख रही है आपको, इन्फ्लामेशन हल्की स्वेलिंग आ जाना। इन्फ्लामेशन तो पता ही होगा सबको क्या होता है, इन्फ्लामेशन का सिंपली मीनिंग होता है कि हल्की स्वेलिंग आना, इन्फ्लामेशन के रेडनेस होना, स्वेलिंग आना, ठीक है, ये कुछ सिम्टम्स होते हैं। उसके बाद ब्रोंकाइटिस के बाद आता है कार्डियाइटिस। कार्डियाइटिस का मतलब मीनिंग क्या होता है कार्डियाइटिस का? Cardia carditis means inflammation of heart. यदि हार्ट के अंदर, हृदय के अंदर किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो गया है, ये नॉर्मल हार्ट है, ये इन्फ्लामेटेड हार्ट है, अगर हार्ट के अंदर इन्फ्लामेशन हो रहा है that is called inflammation, inflammation कहते हैं उसे। और कार्डियक यानी कि कार्डियक मतलब कि हार्ट के अंदर इन्फ्लामेशन का हो जाना। गई जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट वर्ड आता है सर, सर सर्विसाइटिस, ठीक है। सर्विसाइटिस का मतलब क्या होता है कि सर्व सर्विसाइटिस का मतलब होता है inflammation of uterus and cervix. देखो यूट्रस के अंदर सर्विक्स वाले रीजन जो होता है आपका, ये वाला जो सर्विक्स वाला रीजन होता है, यहाँ यूट्रस के जस्ट नीचे वाला सर्विक्स वाला रीजन होता है, वहां पे यदि कोई इन्फ्लामेशन हुआ है तो उसे सर्विसाइटिस कहते हैं गाइस, ठीक है। सर्विसाइटिस का अर्थ होता है कि यूट्रस के सर्वि सर्विक्स वाले भाग में इन्फ्लामेशन का हो जाना। ये वाले भाग में कोई इन्फ्लामेशन हो गई है, देखो इन्फ्लामेशन हुई है, इसको क्लीन करता हूँ, ओके ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये सर्विक्स वाला भाग है, यहाँ पे ये इन्फ्लामेटरी इन्फ्लामेशन हो गई, यहाँ पे पस बनने लगा है या फिर और कोई अदर सिम्टम्स देखने को मिल रहा है, स्वेलिंग हो गया, पेन वगैरह हो गया, सारी चीज़ देखने को। स्क्रीनशॉट ले लो सर्विसाइटिस का। नेक्स्ट आता है कोलाइटिस। कोलाइटिस का क्या मतलब होता है? इन्फ्लामेशन हो जाना। जो कॉलोन होती है, कोलोन क्या होती है? इंटेस्टाइन का एक भाग होती है। कोलोन में यदि कोई इन प्रकार का इन्फ्लामेशन यदि हो रहा है तो उसे हम कोलाइटिस कहते हैं। कोलाइटिस का मीन होता है मीनिंग होता है inflammation in intestine in a colon, ठीक है। जो इंटेस्टाइन है उसके कोलोन वाले भाग में यदि अंदर उसके कोलोन वाले भाग में कोई इन्फ्लामेशन हो रहा है, डायग्राम देख सकते हो आप लोग, ठीक है। यहाँ पे देखो ये इन्फ्लामेशन आपको दिख रहा है, यहाँ पे पस वस बन रहा है, ठीक है, कोलोन वाले भाग में हुआ है। तो यदि कोलोन वाले भाग में कोई इन्फ्लामेशन हो जाता है उसे कोलाइटिस कहते हैं। नेक्स्ट आता है नेक्स्ट आता है आपका सिस्टाइटिस। सिस्टाइटिस का मतलब क्या होता है ये देखो आप लोग। सिस्टाइट सिस्टाइटिस का मतलब क्या होता है? सिस्टाइटिस नहीं, cystitis, it is a cystitis, ठीक है। सिस्टाइटिस का मतलब cystitis mean inflammation in a urinary bladder. यदि यूरिनरी ब्लेडर के अंदर कोई इन्फ्लामेशन हुआ है तो उसका उसे क्या कह लेंगे हम, उसे कहते हैं सिस्टाइटिस, ठीक है। सिस्टाइटिस मतलब यूरिनरी ब्लेडर के अंदर इन्फ्लामेशन हो गया है तो उसे सिस्टाइटिस के नाम से जाना जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो गाइस इसका जल्दी, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट आता है आपका एंट्राइटिस। एंट्राइटिस का क्या मीनिंग हो रहा है? एंट्राइटिस का मतलब एंट्राइटिस मीन इन्फ्लामेशन और स्वेलिंग इन अ इंटेस्टाइन। यदि इंटेस्टाइन के अंदर किसी प्रकार की स्वेलिंग आ रही है, इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो उसे एंट्राइटिस कहते हैं। ये वर्ड का भी बहुत इस्तेमाल किया जाता है, आप लोग इस चीज को भी ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। एक आता है गैस्ट्राइटिस। अभी गैस्ट्राइटिस वर्ड का क्या मीनिंग होता है ये समझिए। गैस्ट्राइटिस का मतलब होता है सिंपली, गैस्ट्राइटिस का क्या मीनिंग हो रहा है? गैस्ट्राइटिस का मतलब होता है when inflammation और स्वेलिंग इन अ स्टमक, ठीक है। यदि आपके स्टमक के अंदर कोई इन्फ्लामेशन हो रही है, जैसे कि यहाँ पे इन्फ्लामेशन हो गई, यहाँ पे कोई इन्फ्लामेशन हो गई है, तो उसे गैस्ट्राइटिस कहते हैं। गैस्ट्राइटिस का मतलब होता है पेट के अंदर इन्फ्लामेशन होने लगना, है ना। आगे बढ़ते हैं। Thank you for watching your Indian medical lecture. I hope कि आपको इतनी चीज समझ में आई होगी। और अब तो देख रहे हो हम लोगों ने डिजिटल बोर्ड परचेस कर लिया है, बहुत सारी वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाता रहूंगा।